आयर्वे समाधन में आपका स्वागत है जान लेते हैं कि कैसे चहरे पर लगाएं कि चहरा गोरा और चमकदार बने ओईली स्किन के लिए नीबू काफी कारगर साबित होता है नीबू को पानी में मिला ले और रूई की मदद से चहरे पर लगाएं इससे पिंपल और ब्लैक हैट जैसी कई समस्याएं दूर हो जाती है ताजे नीबू के रस से तवचा नर्म और मुलायम होती है यदि घुटने और कोहनी के तवचा को मुलायम और साफ करना है तो इसके लिए सीधे तवचा पर नीबू को रग रहे सूखे और फटे होटों पर नीबू का रस लगाने से काफी फायदा पहुचता है आप मलाई और शेहत में नीबू का रस मिलाकर प्राकरतिक लिप बाम भी बना सकते हैं इसे लगाने से आपकी होटों की नमी बरकरार बनी रहेगी यदि अंडा आम काले पढ़ गए हैं और उनसे बदबू भी आती है तो इससे छुटकारा पाने के लिए रूई के सहारे नीबू अंडरामस पर लगाएं नीबू का रस कील मुहासों पर काफी असरदार होता है नीबू में विटमिन सी पाया जाता है जो आपकी तवचा को स्वस्त और चमकदार बनाता है कील मुहासों को जन्म देने वाले बैक्टिरिया को दूर करता है नीबू के साथ गुलाब जल की कुछ बूनों का मिश्रण एक बढ़िया मॉस्चराइजर बनता है दोनों एक साथ मिलकर तवचा को साफ और गोरा करते हैं यदि आप अपने बालों की रूसी से परिशान है तो आप हैर ओयल में नीबू का रस मिला कर कुछ देर के लिए बालों पर मसाज करें और फिर बालों को धोले नीबू रस और बेकिंग सोडा का मिश्रण दोनों दातों को सफेद करने में कारगर है आयूर्वे समाधान जीवन जीने की एक पद्धती है जिसमें बताएगे नुसके व्रेद्यों की राय के मताबिक होते है जीवन को नीरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब लाइक और शेर कीजिए आयूर्वे समाधान